बीजेपी सरकार बार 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 बेधर शिक्षा की दावे तो करती है लेकिन शिक्षा के मंदिर में जिनके कंदों पर बेधर शिक्षा देने का भार है तो तो वहीं इसे शरम शाहर करने पर उतारू हैं तो क्या किया जा सकता है ऐसा नजारा सोनीबत के गाउन ना नोर के सरकारी स्कूल में देखने को सामने आया जहां पर स्कूल के वाइस प्रिंसिपल ने एक महिला टीचर के साथ मार पीट कर दी जिसके बाद महिला टीचर की हाथ में फैक्चर आया है बताया जा रहा है किसी चोटी ची बात को लेकर दोनों की आपस में कास सुनी हुई थी जिसके बाद स्कूल के बच्चों के सामने ही वाईस प्रिंसिपल ने महिला टीचर को पीटना शूरू कर दिया फिलहाल पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है वहीं महिला टीचर ने मीडिया के सामने आकर पुलिस पर समझोते के लिए दबाव बनाने का आहरूप लगाया है वहीं पुरा मामला सरकार के दर्बार में पहुंच चुका है CM की मीडिया सलाकार ने कहा कि मामले में निश्पक्ष जांच होगी और दोशी खलाफ सक्त से सक्त कारवाई होगी तस्वीरों में दिखाई देने वाली है ये अध्याप्रिका औरमिला देवी तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि उर्मिला का एक हाथ पर प्लास्टर लगा हुआ है इसके हाथ में फैक्चर आया हुआ है ये तस्वीरें बताने के लिए काफी है कि इस महिला टीचर के साथ स्कूल के वाइस प्रिंसिपल ने किस हद तक मार्पीट की है आपको बता दें कि सोनीपत के गाउन नान नोर के राज के वरिष्ट मादेमेक विद्याले में उर्मिला देवी इंग्लिश के टीचर हैं वहीं इस स्कूल में सुनील राठी नाम के वाइस प्रिंसिपल हैं बताया जा रहा है कि दोनों अध्यापकों में किसी बात को लेकर कहा सुनी हो गई और उसी के बाद वाइस प्रिंसिपल सुनील राठी ने उर्मिला देवी के साथ मारपीट शुरू कर दी ये पूरा वाक्य क्लास के बच्चों के सामने ही हुआ लेकिन पूरे मामले के बाद कोई भी चातर कुछ भी बता नहीं रहा है वहीं पूरे मामले के बाद स्कूल के प्रिंसिपल का कहना है कि ये पूरा वाक्य के नेंदनी है ऐसा नहीं होना चाहिए था हाला कि किस बात को लेकर जगड़ा हुआ इस बात का उन्हें अंदाजा नहीं है उन्होंने दोनों टीचरों के खलाफ कुछ अधिकारियों को लिख कर दे दिया है सर मैंना स्कूल में गई तो फर्स्ट पिरियोड में मैं दोनों कलासों कठा पढ़ा रही थी दूसरे सेक्शन की कलास नाइंथ एक ही खाली पढ़ी थी मैंने भी ना कही अपनी दोनों के अज़ेस्टमेंट करके बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दिया तब ही दूसरा टीचर आया बोला मैडम मैंने कलास लेनी है मैंने का आप तो पढ़ने दो इन बच्चियों को बाद में आप ले लेना अगर फिर भी नहीं लेना चाते हो तो मैं फिर भी ले लूँगी उसके बाद मैं फ़र्सट पिरिड लेकर अपने स्टाफ रोओ में चले गई उसके बाद प्लस्टो में गई थर्ड पीरड में उसके बाद मेरा फोर्थ पीरड खा ली था और मैं प्रैमरी सेक्षन की तरफ गई वहाँ पर मैं छोटे-छोटे बच्चों को प्यार से पढ़ाने लगी तो वहाँ पर ये सुशिल राठी जो टीचर आरोपी ये बाहर गूम रहा था और तीन-चार बार मुझे घूरता हुआ वहाँ से बच्चों को दमकाता हुआ और मुझे घूरता हुआ से चला गया मैंने अपनी आप बीती स्टाफों में आकर सब भी अपने साथ यद्यापकों को बताया कि आज मुझे ये राठी घूर रहा था कलास में फिर उसके पाद रिसेस हो गई फिर छटा पीरेड आया फिर मैं नाइंथ कलास में गई वहाँ पर ही आया और बच्चों के सामने मुझे गाली के लोच करने लगया तो मैं ब्रंडे में आई जैसे ही तो उसने मुझे थपड जोब उसके आथ में आया डंडे थपड लात गुसों से बाल पकड़ कर मेरे को नीचे गिरा दिया और मुझे पीट कर और इट पड़ी थी डंडे पड़े थे पीट तावा चला गया हूँ और मुझे बोला अगर आज बच गी तो आईंदा कभी जिन्गी में ने बच सकती तुझे आज छोड़ूंगा नी जब मैंने बचा बचाओ गिया तो पास के ध्यापकों आये और उनको देख कर वो फिर स्कूल से फरार हो गया उसके बाद अब ना तो पुलिस ने 25 तारीकों इसा मामला हुआ छटे पिरड का मामला शनिवार का राखी से पहले दिन का और आस तीन तारीक होगी ना तो वो आरोपी टीचर सुशील राटी मैथ लेक्चरा रेस्ट हुआ है ना उसके खिलाब कारवाई को ही हमारे सिक्षा भी भागने की है और ऐसा चो और सभी साथिया ध्यापक भी मुझे फैसला करने के प्रेशर बढ़ानी है जो मैं नहीं चाहती मैं सिर्फ नय चाहती हूँ जहां पर सरकार बेटी बचाव बेटी पढ़ाव की बात करती है वहां पर महिला ध्यापक के साथ भरे स्कूल में एक बज़े कैसे दिन ध्याडे पीटा जाता है लेकिन उसकी खिलाबास तक भी कोई कारवाई नहीं होती समाज में कैसे जी सकते हैं आप सब को पता है एक महिला ध्यापक कैसे बच्चों से प्यार करकिया और उसका कैसे बड़े स्कूल में बच्चों के सामने टीचर के सामने कैसे अपमान किया जाता है तो मैं तो सरफ परसाशन से और सिक्षा विभाग से ये गुवार लगाती हो कि मुझे नयच चाहिए और उसके कड़ी से कड़ी सजा दी जाए ताकि मैं भी समाज में जी सकूँ आज डीएसपी से मिले थे उन्होंने क्या कहा अज मैं डीएसपी से मिली डीएसपी साहब बोले कि समझोता कर लो अज चो साहब ने भी एका समझोता कर लो आरोपी टीचर काफी टीचरों को लेकि आए वाथा पंचयत के लोग भी आए हुए थे सबी मेरे उपरशबर्दस की प्रेशर बरना रहे थे कि समझोता कर लो, समझोता कर लो लेकिन मैं समझोता नहीं चाहती हूँ मैं तो सिर्फ नहीं चाहती हूँ जैसा मेरे साथ उसने किया है उसके साथ भी वैसा ही हो और मैं उसके खिलाब प्रसाशन कारवाई करें और नहीं हो मेरे साथ यह कुम से स्कूल ही गटना दी? यह सदपूर नांद नोरगाओं के स्कूल की गटना है मेरा नाम उर्मिला देवी, इंग्लिस पीजिटी लेक्चुरार यह 9th A में 6th period की बात है मैडम उर्मिल की यह गंटी थी वो 10 मेट तक नहीं आई तो टीचर ने, जैसा मुझे बताया गया टीचर ने के नहीं आने पर इंचार ने उनको बुलवाया बच्चों के हाथ से, बच्चे वहाँ पहुंचे और टीचर को बुला के लिए आई जैसी टीचर आई, वो इंचार यहां ओफिस में आ गए थे तो उनको क्लास में बुलाया, दो बार बुलाया बच्चों से कि आप आईये मेरी क्लास में आईये और फिर वहां उनकी कहा सुनी हुई उसके बाद में वो बरांडे में आ गए और बरांडे में उनकी छिना जप्ती हुई, छिना जप्ती मींस फता पाईये इतना ही, हाँ देखते हो कि पुरुष टीचर, महिला टीचर को फिटता है, क्या सुभा देता है? बिल्कुल अबद्र व्यावार था, बिल्कुल अबद्र व्यार था, बच्चों के ओपर विप्री तसर पड़ता है, ये घटना मेरे स्कूल में हुई है, मुझे खेद है, आगे सैसी घट कि अपना ना हो, उसके हम प्रियास करेंगे. से क्वेश्टन मार्क लग रहे हैं. उनको इस तरह की हातापाई नहीं करनी चाहिए थे. उसके पास पुल्डी और पुलिश अदिकारी आप से क्वेश्टन मार्क लगा रहा हूं. थाने में भी बुलाए गया है, तो वहाँ भी बातचीत हुई है. अभी तक उस टीचर का यहाँ कोई पता नहीं है, मेरे पास कोई इन्फोर्मेशन नहीं है, इसलिए उसमें क्वेश्टन मार्क लगा रहा हूं. इस तरह की गटनाएं ना हो, उसके लिए हमें अपने अंदर सेल्फ डिस्सिप्लिन पैदा करना पड़ेगा, तभी यह गटनाएं रुख सकती हैं, अगर टीचर सेल्फ डिस्सिप्लिन नहीं होगा, तो यह गटनाएं फिर भी होंगी. कि ममला सामने आया है, और इसलिए डिस्पी को इंक्वारी दी गई है, ताकि जो है, जो धाने की पुलिस है, उस पर उनका यह था कि यह कहीं न कहीं पक्षबात कर रहे हैं, इसलिए डिस्पी को इंक्वारी दी गई है, और निश्पक्स ढंग से इंक्वारी होके, जो भी क अगर जो है डियस पी से उलकी संतुस्ती नहीं है अगर पीडिता चाहेगी तो किसी और अधिकारी से भी उसकी जांच करवाई जासे है फायर नंबर के इन सुत्रा रिस्टर करी गी है 25 होई अन्यवैसी के संजारी है अगर परिवार भाखेना कि अभी तक दस दिन बीच चुके हैं आट दिन के करी वह अभी तक आरप में गरफतार ने किया है अरप को गरफतार करने के लिए लेडिज के सचोषग के बयान करवा चुके हैं इन चुचोवन अभी चारपम दिन पहले ही जाद हुई है इससे पहले दिन चुचोवन एडिक मातर एक लड़ाई जगड़े का मुकदमा था उसने दुबारा बयान देने के बाद लेडिज के सचोषग करवाए है और बार बार रेड की जारी है गश्मीद तो टीचर को पकड़ने के लिए कितनी टीम हो जारी है दो तीन टीम लगाई भी है और बार बार आत को भी और दिन में भी रेड की जारी है तीचर मोके में भी जारी है हमारे की जारी है कब तक गिरफ्तार कर लिया जाएगा जल जल गिरफ्तार कर लिया जाएगा जल जल ग